नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है Munshi Premchand की प्रसिद्ध उपन्यास Gaban का तेरहवां भाग। वह रमानाथ जो पुलिस के भय से बाहर न निकलता था, जो देवी दीन के घर में चोरों की तरह पड़ा ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहा था, आज दो महीनों से राजसी भोग विलास में डूबा हुआ है। रहने को सुंदर सजा हुआ बंगला है, सेवा टहल के लिए चौकीदारों का एक दल, सवारी के लिए मोटर, भोजन पकाने के लिए एक काश्मीरी बावर्ची है। बड़े बड़े अफसर उसका मुँह ताका करते हैं। उसके मुँह से बात निकली नहीं कि पूरी हुई। इतने ही दिनों में उसके मिजाज में इतनी नफासत आ गई है, मानो वह खानदानी रईस हो। विलास ने उसके विवेक बुद्धि को सम्मोहित सा कर दिया है। उसे कभी इसका ख्याल भी नहीं आता कि मैं क्या कर रहा हूँ और मेरे हाथों कितने बेगुनाहों का खून हो रहा है। उसे एकांत विचार का अवसर ही नहीं दिया जाता। रात को वह अधिकारियों के साथ सिनेमा या थिएटर देखने जाता है। शाम को मोटरों की सैर होती है। मनोरंजन के नित्य नए सामान होते रहते हैं। जिस दिन अभियुक्तों को मजिस्ट्रेट ने सेशन सुपुर्द किया, सबसे ज़्यादा खुशी उसी को हुई। उसे अपना सौभाग्य सूर्य उदय होता हुआ मालूम होता था। पुलिस को मालूम था कि सेशन जज के इजलास में यह बाहर न होगी। संयोग से जज हिंदुस्तानी थे और निष्पक्षता के लिए बदनाम। पुलिस हो या चोर, उनकी निगाह में बराबर था। वह किसी के साथ रियायत न करते थे। इसीलिए पुलिस ने रमा को एक बार उन स्थानों की सैर कराना ज़रूरी समझा जहाँ वारदातें हुई थी। एक जमींदार की सजी सजाई कोठी में डेरा पड़ा। दिन भर लोग शिकार खेलते, रात को ग्रामोफोन सुनते, ताश खेलते और बजरों पर नदियों की सैर करते। ऐसा जान पड़ता था कि कोई राजकुमार शिकार खेलने निकला है। इस भोग विलास में रमा को अगर कोई अभिलाषा थी तो यह कि Jalpa भी यहाँ होती। जब तक वह पराश्रित था, दरिद्र था, उसकी विलासेंद्रियाँ मानो मूर्छित हो रही थी। इन शीतल झोंकों ने उन्हें फिर सचेत कर दिया। वह इस कल्पना में मग्न था कि यह मुकदमा खत्म होते ही उसे अच्छी जगह मिल जाएगी। तो वह जाकर Jalpa को मना लावेगा और आनंद से जीवन सुख भोगेगा। हाँ, वह नए प्रकार का जीवन होगा। उसकी मर्यादा कुछ और ही होगी, सिद्धांत कुछ और ही होंगे, उसमें कठोर संयम होगा और पक्का नियंत्रण। अब उसके जीवन का कुछ उद्देश्य होगा, कुछ आदर्श होगा। केवल खाना, सोना और रुपए के लिए हाय हाय करना ही जीवन का व्यापार न होगा।
इसी मुकदमे के साथ इस मार्गहीन जीवन का अंत हो जाएगा। दुर्बल इच्छा ने उसे यह दिन दिखाया था और अब एक नए और संस्कृत जीवन का स्वप्न दिखा रही थी। शराबियों की तरह ऐसे मनुष्य रोज ही संकल्प करते हैं, लेकिन उन संकल्पों का अंत क्या होता है? नए नए प्रलोभन सामने आते रहते हैं और संकल्प की अवधि भी बढ़ती चली जाती है। नए प्रभात का उदय कभी नहीं होता। एक महीना देहात की सैर के बाद रमा पुलिस के सहयोगियों के साथ अपने बंगले पर जा रहा था। रास्ता देवी दीन के घर के सामने से था। कुछ दूर ही से उसे अपना कमरा दिखाई दिया। अनायास ही उसकी निगाह ऊपर उठ गई। खिड़की के सामने कोई खड़ा था। इस वक्त देवी दीन वहाँ क्या कर रहा है? उसने जरा ध्यान से देखा, यह तो कोई औरत है, मगर औरत कहाँ से आई? क्या देवी दीन ने वह कमरा किराए पर तो नहीं उठा दिया? ऐसा तो उसने कभी नहीं किया। मोटर जरा और समीप आई तो उस औरत का चेहरा साफ़ नज़र आने लगा। रमा चौंक पड़ा, यह तो Jalpa है, बेशक Jalpa है। मगर नहीं, Jalpa यहाँ कैसे आएगी? मेरा पता ठिकाना उसे कहाँ मालूम? कहीं बुढ़े ने उसे खत तो नहीं लिख दिया? Jalpa ही है। नायब दरोगा मोटर चला रहा था। रमा ने बड़ी मित्रता के साथ कहा, सरदार साहब, एक मिनट के लिए रुक जाइए, मैं जरा देवी दीन से एक बात कर लूँ। नायब ने मोटर जरा धीमी कर दी, लेकिन फिर कुछ सोचकर उसे आगे बढ़ा दिया। रमा ने तेज होकर कहा, आप तो मुझे कैदी बनाए हुए हैं। नायब ने खिसियाकर कहा, आप तो जानते हैं डिप्टी साहब कितने जल्द जामे से बाहर हो जाते हैं। बंगले पर पहुंचकर रमा सोचने लगा, Jalpa से कैसे मिलूं? वहाँ Jalpa ही थी, इसमें अब उसे कोई शुभा न था। आँखों को कैसे धोखा देता? हृदय में एक ज्वाला सी उठी हुई थी, क्या करूँ, कैसे जाऊँ? उसे कपड़े उतारने की सुधि भी न रही। पंद्रह मिनट तक वह कमरे के द्वार पर खड़ा रहा, कोई हिकमत ही न सूझी। लाचार पलंग पर लेटा रहा। जरा ही देर में वह फिर उठा और सामने सहन में निकल आया। सड़क पर उसी वक्त बिजली रोशन हो गई। फाटक पर चौकीदार खड़ा था। रमा को उस पर इस समय इतना क्रोध आया कि गोली मार दे। अगर मुझे कोई अच्छी जगह मिल गई तो एक एक को समझूँगा, तुम्हें तो डिसमिस करा के छोड़ूँगा। कैसा शैतान की तरह सिर पर सवार है। मुँह तो देखो जरा, मालूम होता है बकरी की दुम है। वाह अरे आपकी पगड़ी, कोई टोकरी ढोने वाला कुली है। अभी कुत्ता भूख पड़े तो आप दुम दबाकर भागेंगे, मगर यहाँ ऐसे डटे खड़े हैं मानो किसी किले के द्वार की रक्षा कर रहे हैं। एक चौकीदार ने आकर कहा, इंस्पेक्टर साहब ने आपको बुलाया है, कुछ नए तवे मंगवाए हैं। रमा ने झल्लाकर कहा, मुझे इस वक्त फुर्सत नहीं है।
फिर सोचने लगा, Jalpa यहाँ कैसे आई? अकेले ही आई है या और कोई साथ है? जालिम ने बुढ़े से एक मिनट भी बात नहीं करने दिया। Jalpa पूछेगी तो ज़रूर कि क्यों भागे थे। साफ़ साफ कह दूँगा, उस समय और कर ही क्या सकता था। पर इन थोड़े दिनों के कष्टों ने जीवन का प्रश्न तो हल कर दिया। अब आनंद से ज़िंदगी कटेगी। कोशिश करके उसी तरफ़ अपना तबादला करवा लूँगा। यह सोचते सोचते रमा को ख्याल आया कि Jalpa भी यहाँ मेरे साथ रहे तो क्या हर्ज है। बाहर वालों से मिलने की रोक टोक है, Jalpa के लिए क्या रुकावट हो सकती है। लेकिन इस वक्त इस प्रश्न को छेड़ना उचित नहीं। कल इसे तय करूँगा। देवी दीन भी विचित्र जीव है। पहले तो कई बार आया, पर आज उसने भी सन्नाटा खींच लिया। कम से कम इतना तो हो सकता था कि आकर पहरे वाले कांस्टेबल से Jalpa के आने की खबर मुझे देता। फिर मैं देखता कि कौन Jalpa को नहीं आने देता। पहले इस तरह की कैद ज़रूरी थी, पर अब तो मेरी परीक्षा पूरी हो चुकी। शायद सब लोग खुशी से राजी हो जाएँगे। रसोईया थाली लाया। मांस एक ही तरह का था। रमा थाली देखते ही झल्ला गया। इन दोनों रुचिकर भोजन देख कर ही उसे भूख लगती थी। जब तक चार पाँच प्रकार का मांस न हो, चटनी अचार न हो, उसकी तृप्ति न होती थी। बिगड़ कर बोला, क्या खाऊं, तुम्हारा सिर? थाली उठा ले जाओ। रसोइये ने डरते डरते कहा, हुजूर, इतनी जल्द और चीज़ें कैसे बनाता? अभी कुल दो घंटे तो आए हुए हुए हैं। दो घंटे तुम्हारे लिए थोड़े होते हैं? अब हुजूर से क्या कहूँ? मत बको। हुजूर, मत बको, डैम। रसोइये ने फिर कुछ न कहा। बोतल लाया, बर्फ़ तोड़कर ग्लास में डाली और पीछे हटकर खड़ा हो गया। रमा को इतना क्रोध आ रहा था कि रसोइये को नोच खाए। उसका मिजाज इन दिनों बहुत तेज हो गया था। शराब का दौर शुरू हुआ तो रमा का गुस्सा और भी तेज हो गया। लाल लाल आँखों से देखकर बोला, चाहूँ तो अभी तुम्हारा कान पकड़कर निकाल दूँ, अब भी इसी दम। तुमने समझा क्या है? उसका क्रोध बढ़ता देखकर रसोईया चुपके से सरक गया। रमा ने ग्लास लिया और दो चार लुकमे खाकर बाहर सहन में टहलने लगा। यही धुन सवार थी कि कैसे यहाँ से निकल जाऊँ। एकाएक उसे ऐसा जान पड़ा कि तार के बाहर वृक्षों की आड़ में कोई है। हाँ, कोई खड़ा उसकी तरफ़ ताक रहा है, शायद इशारे से अपनी तरफ़ बुला रहा है। रमानाथ का दिल धड़कने लगा। कहीं षड्यंत्रकारियों ने उसके प्राण लेने की तो नहीं ठानी है। यह शंका उसे सदैव बनी रहती थी। इसी ख्याल से वह रात को बंगले के बाहर बहुत कम निकलता था।
आत्मरक्षा के भाव ने उसे अंदर चले जाने की प्रेरणा की। उसी वक्त एक मोटर सड़क पर निकली। उसके प्रकाश में रमा ने देखा वह अंधेरी छाया स्त्री है। उसकी साड़ी साफ़ नज़र आ रही है। फिर उसे ऐसा मालूम हुआ कि वह स्त्री उसकी ओर आ रही है। उसे फिर शंका हुई, कोई मर्द या वेश बदलकर मेरे साथ छल तो नहीं कर रहा है? वह ज्यों ज्यों पीछे हटता गया, वह छाया उसकी ओर बढ़ती गई। यहाँ तक कि तार के पास आकर उसने कोई चीज़ रमा की तरफ़ फेंकी। रमा चीख मारकर पीछे हट गया, मगर वह केवल एक लिफाफा था। उसे कुछ तस्कीन हुई। उसने फिर जो सामने देखा तो वह छाया अंधकार में विलीन हो गई थी। रमा ने लपक कर वह लिफाफा उठा लिया। भय भी था और कौतूहल भी। भय कम था, कौतूहल अधिक। लिफाफे को हाथ में लेकर देखने लगा। सिरनामा देखते ही उसके हृदय में फुरहरियाँ सी दौड़ने लगी। लिखावट Jalpa की थी। उसने फ़ौरन लिफाफा खोला। Jalpa ही की लिखावट थी। उसने एक ही सांस में पत्र पढ़ डाला और तब एक लंबी सांस ली। उसी सांस के साथ चिंता का वह भीषण भार जो आज छह महीने से उसकी आत्मा को दबा रखा था, वह सारी मनोव्यथा जो उसका जीवन रक्त चूस रही थी, वह सारी दुर्बलता लज्जा ग्लानि मानो उड़ गई, छू मंतर हो गई। इतनी स्फूर्ति, इतना गर्व, इतना आत्मविश्वास उसे कभी ना हुआ था। पहली सनक यह सवार हुई, अभी चलकर दरोगा से कह दूँ, मुझे इस मुकदमे से कोई सरोकार नहीं है। लेकिन फिर ख्याल आया, बयान तो अब हो ही चुका, जितना अपयश मिलना था मिल ही चुका, अब उसके फल से क्यों हाथ धोऊं? मगर इन सबों ने मुझे कैसा चकमा दिया है और अभी तक मुगालते में डाले हुए हैं। सब के सब मेरी दोस्ती का दम भरते हैं, मगर अभी तक असली बात मुझसे छुपाए हुए हैं। अब भी इन्हें मुझ पर विश्वास नहीं। अभी इसी बात पर अपना बयान बदल दूँ तो आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा। यही होगा ना कि मुझे कोई जगह न मिलेगी। बला से इन लोगों के मंसूबे तो खाक में मिल जाएँगे। इस दगाबाजी की सजा तो मिल जाएगी। और यह कुछ ना सही तो इतनी बड़ी बदनामी से तो बच जाऊँगा। यह सब शरारत तो ज़रूर करेंगे, लेकिन झूठा इल्ज़ाम लगने के सिवा और कर ही क्या सकते हैं। जब मेरा यहाँ रहना साबित ही नहीं तो मुझ पर दोष ही क्या लग सकता है? सबों के मुँह में कालिख लग जाएगी, मुँह तो दिखाया ना जाएगा, मुकदमा क्या चलाएँगे? मगर नहीं, इन्होंने मुझसे चाल चली है तो मैं भी इनसे वही चाल चलूँगा। कह दूँगा, अगर मुझे आज कोई अच्छी जगह मिल जाएगी तो मैं शहादत दूँगा, वरना साफ़ कह दूँगा, इस मामले से मेरा कोई संबंध नहीं। नहीं तो पीछे से किसी छोटे मोटे थाने में नायब दरोगा बनाकर भेज दें और वहीं सरा करूँ। लूँगा इंस्पेक्टरी और कल दस बजे मेरे पास नियुक्ति का परवाना आ जाना चाहिए।
वह चला कि इसी वक्त दरोगा से कह दूँ, लेकिन फिर रुक गया। एक बार Jalpa से मिलने के लिए उसके प्राण तड़प रहे थे। उसके प्रति इतना अनुराग, इतनी श्रद्धा उसे कभी न हुई थी। मानो वह कोई दैवी शक्ति हो जिसे देवताओं ने उसकी रक्षा के लिए भेजा हो। दस बज गए हैं। रमानाथ ने बिजली गुल कर दी और बरामदे में आकर ज़ोर से किवाड़ बंद कर दिए, जिसमें पहरे वाले सिपाही को मालूम हो अंदर से किवाड़ बंद करके सो रहे हैं। वह अंधेरे बरामदे में एक मिनट खड़ा रहा। तब आहिस्ता से उतरा और कांटेदार फेंसिंग के पास आकर सोचने लगा, उस पार कैसे जाऊँ? शायद अभी Jalpa बगीचे में हो, देवी दीन ज़रूर उसके साथ होगा। केवल यही तार उसकी राह रोके हुए था। उसे फांद जाना असंभव था। उसने तारों के बीच से होकर निकल जाने का निश्चय किया। उसने सब कपड़े समेट लिए और कांटों को बचाता हुआ सिर और कंधे को तार के बीच में से निकाल लिया। पर न जाने कैसे कपड़े फंस गए। उसने हाथ से कपड़ों को छुड़ाना चाहा तो आस्तीन कांटों में फंस गए। धोती भी उलझी हुई थी। बेचारा बड़े संकट में पड़ा। न इस पार जा सकता था, न उस पार। और जरा सी असावधानी हुई और कांटे उसकी देह में चुभ जाएँगे। मगर इस वक्त उसे कपड़ों की परवाह न थी। उसने गर्दन और आगे बढ़ाई और कपड़े में लंबा चीरा लगाता उस पार निकल गया। सारे कपड़े तार तार हो गए। पीठ में भी कुछ खरोंचे लगे। पर इस समय कोई बंदूक का निशाना बाँध कर भी उसके सामने खड़ा हो जाता तो भी वह पीछे ना हटता। फटे हुए कुर्ते को उसने वहीं फेंक दिया। गले की चादर फट जाने पर भी काम दे सकती थी। उसे उसने ओढ़ लिया, धोती समेट ली और बगीचे में घूमने लगा। सन्नाटा था। शायद रखवाला खटिक खाना खाने गया हुआ था। उसने दो तीन बार धीरे धीरे Jalpa का नाम लेकर पुकारा भी। किसी की आहट न मिली, पर निराशा होने पर भी मोह ने उसका गला नहीं छोड़ा। उसने एक पेड़ के नीचे जाकर देखा। समझ गया। Jalpa चली गई। वह उन्हीं पैरों देवी दीन के घर की ओर चला। उसे जरा भी शोक न था। बला से किसी को मालूम हो जाए कि मैं बंगले से निकल गया हूँ। पुलिस मेरा कर ही क्या सकती है? मैं कैदी नहीं हूँ, गुलामी नहीं लिखाई है। आधी रात हो गई थी। देवी दीन भी आधा घंटा पहले लौटा था और खाना खाने जा ही रहा था कि एक नंगे धरंगे आदमी को देखकर चौंक पड़ा। रमा ने चादर सिर पर बाँध डाली थी और देवी दीन को डराना चाहता था। देवी दीन ने सशंक होकर कहा, कौन है? सहसा पहचान गया और झपट कर उसका हाथ पकड़ता हुआ बोला, तुमने तो भैया खूब भेष बनाया, कपड़े क्या हुए? रमानाथ तार से निकल रहा था, सब उसके कांटों में उलझ कर फट गए। देवी दीन, राम राम, देह में तो कांटे नहीं चुभे।
रमानाथ, कुछ नहीं, दो एक खरोंचे लग गए, मैं बहुत बचा कर निकला। देवी दीन, बहू की चिट्ठी मिल गई ना? रमानाथ, हाँ उसी वक्त मिल गई थी, क्या वह भी तुम्हारे साथ थी? देवी दीन, वह मेरे साथ नहीं थी, मैं उनके साथ था। जब से तुम्हें मोटर पर आते देखा तभी से जाने जाने लगाई हुई थी। रमानाथ, तुमने कोई खत लिखा था? देवी दीन, मैंने कोई खत पत्थर नहीं लिखा था भैया। जब वह आई तो मुझे आप ही अचंभा हुआ कि बिना जाने बुझे कैसे आ गई। पीछे से उन्होंने बताया, वह शतरंज वाला नक्शा उन्हीं ने पराग से भेजा था और इनाम भी वहीं से आया था। रमा की आँखें फैल गईं। Jalpa की चतुराई ने उसे विस्मय में डाल दिया। इसके साथ ही पराजय के भाव ने उसे कुछ खिन्न कर दिया। यहाँ भी उसकी हार हुई इस बुरी तरह। बुढ़िया ऊपर गई हुई थी। देवी दीन ने जीने के पास जाकर कहा, अरे क्या करती है, बहू से कह दे एक आदमी उनसे मिलने आया है। यह कहकर देवी दीन ने फिर रमा का हाथ पकड़ लिया और बोला, चलो अब सरकार से तुम्हारी पेशी होगी। बहुत भागे थे, बिना वारंट के पकड़े गए। इतनी आसानी से पुलिस भी ना पकड़ सकती। रमा का मनोल्लास द्रवित हो गया था, लज्जा से गरा जाता था। Jalpa के प्रश्नों का उसके पास क्या जवाब था? जिस भय से वह भागा था उसने अंत में उसका पीछा करके उसे परास्त ही कर दिया। वह Jalpa के सामने सीधी आँखें भी तो न कर सकता था। उसने हाथ छुड़ा लिया और जीने के पास ठिठक गया। देवी दीन ने पूछा, क्यों रुक गए? रमा सिर खुजलाता हुआ बोला, चलो आता हूं। बुढ़िया ने ऊपर ही से कहा, पूछो कौन आदमी है, कहाँ से आया है? देवी दीन ने विनोद किया, कहता है मैं जो कुछ कहूंगा बहू से ही कहूंगा। कोई चिट्ठी लाया है? नहीं। सन्नाटा हो गया। देवी दीन ने एक क्षण के बाद पूछा, कह दूं लौट जाए? Jalpa जीने पर आकर बोली, कौन आदमी है, पूछती तो हूं। कहता है बड़ी दूर से आया हूं। है कहाँ? यह क्या खरा है? अच्छा बुला लो। रमा चादर ओढ़े कुछ झिझकता, कुछ झेंपता, कुछ डरता जीने पर चढ़ा। Jalpa ने उसे देखते ही पहचान लिया। तुरंत दो कदम पीछे हट गई। देवी दीन वहां न होता तो वह दो कदम और आगे बढ़ी होती। उसकी आंखों में कभी इतना नशा न था, अंगों में कभी इतनी चपलता न थी, कपोल कभी इतने न दमके थे, हृदय में कभी इतना मृदु कंपन न हुआ था। आज उसकी तपस्या सफल हुई। वियोगियों के मिलन की रात बटोहियों के पराव की रात है, जो बातों में कट जाती है। रमा और Jalpa दोनों ही को अपने छह महीनों की कथा कहनी थी।
रमा ने अपना गौरव बढ़ाने के लिए अपने कष्टों को खूब बढ़ा चढ़ा कर बयान किया। Jalpa ने अपनी कथा में कष्टों की चर्चा तक न आने दी। वह डरती थी, इन्हें दुख होगा, लेकिन रमा को उसे रुलाने में विशेष आनंद आ रहा था। वह क्यों भागा, किस लिए भागा, कैसे भागा, यह सारी गाथा उसने करुण शब्दों में कही और Jalpa ने सिसक सिसक कर सुनी। वह अपनी बातों से उसे प्रभावित करना चाहता था। अब तक सभी बातों में उसे परास्त होना पड़ा था। जो बात उसे असूझ मालूम हुई, उसे Jalpa ने चुटकियों में पूरा कर दिया। शतरंज वाली बात को वह खूब नमक मिर्च लगाकर बयान कर सकता था, लेकिन वहां भी Jalpa ही ने नीचा दिखाया। फिर उसकी कीर्ति लालसा को इसके सिवा और क्या उपाय था कि अपने कष्टों की राई को पर्वत बनाकर दिखाए। Jalpa ने सिसक सिसक कर कहा, तुमने यह सारी आफतें झेली, पर हमें एक पत्र तक न लिखा। क्यों लिखते? हमसे नाता ही क्या था? मुंह देखे की प्रीति थी, आंख ओट पहाड़ ओट। रमा ने हसरत से कहा, यह बात नहीं थी Jalpa. दिल पर जो कुछ गुजरती थी दिल ही जानता है, लेकिन लिखने का मोह भी तो हो। जब मुंह छिपाकर घर से भागा तो अपनी विपत्ति कथा क्या लिखने बैठता। मैंने तो सोच लिया था, जब तक खूब रुपए न कमा लूंगा एक शब्द भी न लिखूंगा। Jalpa ने आंसू भरी आंखों में व्यंग भरकर कहा, ठीक ही था, रुपए आदमी से ज्यादा प्यारे होते ही हैं। हम तो रुपए के यार हैं। तुम चाहे चोरी करो, डाका मारो, जाली नोट बनाओ, झूठी गवाही दो या भीख मांगो, किसी उपाय से रुपए लाओ। तुमने हमारे स्वभाव को कितना ठीक समझा है कि वाह, गोसाई जी भी तो कह गए हैं, स्वार्थ लाई कर ही सब प्रीति। रमा ने झेपते हुए कहा, नहीं नहीं प्रिय, यह बात न थी। मैं यही सोचता था कि इन फटे हालों जाऊंगा कैसे। सच कहता हूं, मुझे सबसे ज्यादा डर तुम्ही से लगता था। सोचता था तो मुझे कितना कपटी, झूठा, कायर समझ रही होगी। शायद मेरे मन में यह भाव था कि रुपए की थैली देखकर तुम्हारा हृदय कुछ तो नरम होगा। Jalpa ने व्यथित कंठ से बोला, मैं शायद उस थैली को हाथ से छूती भी नहीं। आज मालूम हो गया तुम मुझे कितनी नीच, कितनी स्वार्थिनी, कितनी लोभिन समझते हो। इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं, सरासर मेरा दोष है। अगर मैं भली होती तो आज यह दिन ही क्यों आता। जो पुरुष तीस चालीस रुपए का नौकर हो, उसकी स्त्री अगर दो चार रुपए हर रोज खर्च करे, हजार दो हजार के गहने पहनने की नीयत रखे, तो वह अपनी और उसकी तबाही का सामान ही कर रही है। अगर तुमने मुझे इतना धन लोलुप समझा तो कोई अन्याय नहीं किया, मगर एक बार जिस आग में जल चुकी उसमें फिर न दूंगी।
इन महीनों में मैंने उन पापों का कुछ प्रायश्चित किया है और शेष जीवन के अंत समय तक करूँगी। यह मैं नहीं कहती कि भोग विलास से मेरा जी भर गया या गहने कपड़े से मैं उब गई या सैर तमाशे से मुझे घृणा हो गई। यह सब अभिलाषाएँ ज्यों की त्यों हैं। अगर तुम अपने पुरुषार्थ से, अपने परिश्रम से, अपने सदुद्योग से उन्हें पूरा कर सको तो क्या कहना। लेकिन नीयत खोटी करके, आत्मा को कलुषित करके एक लाख भी लाओ तो मैं उसे ठुकरा दूँगी। जिस वक्त मुझे मालूम हुआ कि तुम पुलिस के गवाह बन गए हो, मुझे इतना दुख हुआ कि मैं उसी वक्त दादा को साथ लेकर तुम्हारे बंगले तक गई, मगर उसी दिन तुम बाहर चले गए थे और आज लौटे हो। मैं इतने आदमियों का खून अपनी गर्दन पर नहीं लेना चाहती। तुम अदालत में साफ साफ कह दो कि मैंने पुलिस के चकमे में आकर गवाही दी थी, मेरा इस मामले से कोई संबंध नहीं है। रमा ने चिंतित होकर कहा, जब से तुम्हारा खत मिला तभी से मैं इस प्रश्न पर विचार कर रहा हूँ, लेकिन समझ में नहीं आता क्या करूँ। एक बात कहकर मुकर जाने का साहस मुझमें नहीं है। बयान तो बदलना ही पड़ेगा। आखिर कैसे? मुश्किल क्या है? जब तुम्हें मालूम हो गया है कि म्युनिसिपैलिटी तुम्हारे ऊपर कोई मुकदमा नहीं चला सकती, तो फिर किस बात का डर? डर ना हो, झेप भी तो कोई चीज़ है। जिस मुंह से एक बात कही उसी मुंह से मुकर जाऊं, यह मुझसे ना होगा। फिर मुझे कोई अच्छी जगह मिल जाएगी, आराम से जिंदगी बसर होगी। मुझमें गली गली ठोकर खाने का बूता नहीं है। Jalpa ने कोई जवाब नहीं दिया। वह सोच रही थी, आदमी में स्वार्थ की मात्रा कितनी अधिक होती है। रमा ने फिर धृष्टता से कहा, और कुछ मेरी ही गवाही पर तो सारा फैसला नहीं हुआ जाता। मैं बदल भी जाऊं तो पुलिस कोई दूसरा आदमी खड़ा कर देगी। अपराधियों की जान तो किसी तरह बच नहीं सकती। हाँ, मैं मुफ्त में मारा जाऊंगा। Jalpa ने त्योरियां चढ़ाकर कहा, कैसी बेशर्मी की बातें करते हो जी? क्या तुम इतने गए बीते हो कि अपनी रोटियों के लिए दूसरों का गला काटो? मैं इसे नहीं सह सकती। मुझे मजदूरी करना, भूखों मर जाना मंजूर है। बड़ी से बड़ी विपत्ति जो संसार में है वह सिर पर ले सकती हूँ, लेकिन किसी का बुरा करके स्वर्ग का राज भी नहीं ले सकती। रमा इस आदर्शवाद से चिढ़कर बोला, तो तुम क्या चाहती हो कि मैं यहाँ कुलीगिरी करूं? Jalpa, नहीं, मैं यह नहीं चाहती, लेकिन अगर कुलीगिरी भी करनी हो तो वह खून से तर रोटी खाने से तो कहीं बढ़कर है।
रमा ने शांत भाव से कहा, Jalpa, तुम मुझे जितना नीच समझ रही हो, मैं उतना नीच नहीं हूँ। बुरी बात सभी को बुरी लगती है। इसका दुख मुझे भी है कि मेरे हाथों इतने आदमियों का खून हो रहा है, लेकिन परिस्थिति ने मुझे लाचार कर दिया है। मुझमें अब ठोकरें खाने की शक्ति नहीं है। ना मैं पुलिस से रार मोल ले सकता हूँ। दुनिया में सभी थोड़े ही आदर्श पर चलते हैं। मुझे क्यों उस ऊंचाई पर चढ़ाना चाहती हो जहाँ पहुँचने की शक्ति मुझमें नहीं है? Jalpa ने तीक्ष्ण स्वर में कहा, जिस आदमी में हत्या करने की शक्ति हो, उसमें हत्या ना करने की शक्ति का ना होना अचंभे की बात है। जिसमें दौड़ने की शक्ति हो, उसमें खड़े होने की शक्ति ना हो, इसे कौन मानेगा? जब हम कोई काम करने की इच्छा करते हैं तो शक्ति आप ही आप आ जाती है। तुम यह निश्चय कर लो कि तुम्हें बयान बदलना है, बस और बातें आप ही आ जाएगी। रमा सिर झुकाए हुए सुनता रहा। Jalpa ने और आवेश में आकर कहा, अगर तुम्हें यह पाप की खेती करनी है तो मुझे आज ही यहाँ से विदा कर दो। मैं मुँह में कालिक लगाकर यहाँ से चली जाऊँगी और फिर तुम्हें दिक करने नहीं आऊँगी। तुम आनंद से रहना, मैं अपना पेट मेहनत मजदूरी करके भर लूँगी। अभी प्रायश्चित पूरा नहीं हुआ है, इसीलिए यह दुर्बलता हमारे पीछे पड़ी हुई है। मैं देख रही हूँ यह हमारा सर्वनाश करके छोड़ेगी। रमा के दिल पर कुछ चोट लगी। सिर खुजलाकर बोला, चाहता तो मैं भी हूँ कि किसी तरह इस मुसीबत से जान बचे। तो बचाते क्यों नहीं? अगर तुम्हें कहते शर्म आती हो तो मैं चलूं, यही अच्छा होगा। मैं भी चली चलूँगी और तुम्हारे सुपरिटेंडेंट साहब से सारा वृत्तांत साफ साफ कह दूँगी। रमा का सारा पेशो पेश गायब हो गया। अपनी इतनी दुर्गति वह न कराना चाहता था कि उसकी स्त्री जाकर उसकी वकालत करे। बोला, तुम्हारे चलने की जरूरत नहीं है Jalpa, मैं उन लोगों को समझा दूँगा। Jalpa ने जोर देकर कहा, साफ बताओ, अपना बयान बदलोगे या नहीं? रमा ने मानो कोनों में दबकर कहा, कहता तो हूँ बदल दूँगा। मेरे कहने से या अपने दिल से? तुम्हारे कहने से नहीं, अपने दिल से। मुझे खुद ही ऐसी बातों से घृणा है। सिर्फ जरा हिचक थी, वह तुमने निकाल दी। फिर और बातें होने लगी। कैसे पता चला कि रमा ने रुपए उड़ा दिए, रुपए अदा कैसे हो गए, और लोगों को Gaban की खबर हुई या घर ही में दबकर रह गई, रतन पर क्या गुजरी, गोपी क्यों इतनी जल्दी चला गया, दोनों कुछ पढ़ रहे हैं या उसी तरह आवारा फिरा करते हैं। आखिर में अम्मा और दादा का जिक्र आया। फिर जीवन के मंसूबे बांधे जाने लगे। Jalpa ने कहा, घर चलकर रतन से थोड़ी सी जमीन ले लें और आनंद से खेती बाड़ी करें। रमा ने कहा, कहीं उससे अच्छा है यहाँ चाय की दुकान खोले।
इस पर दोनों में मुबाहसा हुआ। आखिर रमा को हार माननी पड़ी। यहाँ रहकर वह घर की देखभाल न कर सकता था, भाइयों को शिक्षा न दे सकता था और न माता पिता की सेवा सत्कार कर सकता था। आखिर घर वालों के प्रति भी तो उसका कुछ कर्तव्य है। रमा निरुत्तर हो गया। रमा मुँह अंधेरे अपने बंगले जा पहुँचा। किसी को कानों कान खबर न हुई। नाश्ता करके रमा ने खत साफ़ किया, कपड़े पहने और दरोगा के पास जा पहुँचा। त्योरियाँ चढ़ी हुई थीं। दरोगा ने पूछा, खैरियत तो है? नौकरों ने कोई शरारत तो नहीं की? रमा ने खरे खरे कहा, नौकरों ने नहीं, आपने शरारत की है। आपके माथतों, अफसरों और सबने मिलकर मुझे उल्लू बनाया है। दरोगा ने कुछ घबरा कर पूछा, आखिर बात क्या है, कहिए तो। रमानाथ, बात यही है कि इस मामले में अब कोई शहादत न दूँगा, उससे मेरा ताल्लुक नहीं। आपने मेरे साथ चाल चली और वारंट की धमकी देकर मुझे शहादत देने पर मजबूर किया। अब मुझे मालूम हो गया कि मेरे ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं है, आप लोगों का चकमा था। पुलिस की तरफ़ से शहादत नहीं देना चाहता। मैं आज जज साहब से साफ़ कह दूँगा, बेगुनाहों का खून अपनी गर्दन पर न लूँगा। दरोगा ने तेज होकर कहा, आपने खुद Gaban तस्लीम किया था? रमानाथ, मीज़ान की गलती थी, Gaban न था। म्यूनिसिपालिटी ने मुझ पर कोई मुकदमा नहीं चलाया। यह आपको कैसे मालूम हुआ? इससे आपको कोई बहस नहीं, मैं शहादत न दूँगा। साफ़ साफ़ कह दूँगा, पुलिस ने मुझे धोखा देकर शहादत दिलवाई है। जिन तारीखों का वह वाकया है, उन तारीखों में मैं इलाहाबाद में था। म्यूनिसिपल ऑफ़िस में मेरी हाजिरी मौजूद है। दरोगा ने इस आपत्ति को हँसी में उड़ाने की चेष्टा करके कहा अच्छा साहब, पुलिस ने धोखा ही दिया, लेकिन उसका खातिर ख्वाह इनाम को भी तो हाजिर है। कोई अच्छी जगह मिल जाएगी, मोटर पर बैठे सैर करोगे, खुफिया पुलिस में कोई जगह मिल जाएगी तो चैन ही चैन है। सरकार की नज़रों में इज़्ज़त और रसूख इतना बढ़ेगा, यूँ मारे मारे फिरते। शायद किसी दफ्तर में क्लर्की मिल जाती, वह भी बड़ी मुश्किल से। यहाँ तो बैठे बिठाए तरक्की का दरवाज़ा खुल गया। अच्छी तरह कारगुजारी होगी तो एक दिन राय बहादुर मुंशी रमानाथ डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट हो जाओगे। तुम्हें हमारा एहसान मानना चाहिए और आप उल्टे खफा होते हैं। रमा पर इस प्रलोभन का कुछ असर न हुआ। बोला, मुझे क्लर्क बनना मंजूर है, इस तरह की तरक्की नहीं चाहता, या आप ही को मुबारक रहे। इतने में डिप्टी साहब और इंस्पेक्टर भी आ पहुँचे। रमा को देखकर इंस्पेक्टर साहब ने गरमाया, हमारे बाबू साहब तो पहले ही से तैयार बैठे हैं, बस इसी की कारगुजारी पर वारा न्यारा है।
रमा ने इस भाव से कहा, मानो मैं भी अपना नफा नुकसान समझता हूँ जी। हाँ आज वारा न्यारा कर दूँगा। इतने दिनों तक आप लोगों के इशारों पर चला, अब अपनी आँखों से देखकर चलूँगा। इंस्पेक्टर ने दरोगा का मुँह देखा। दरोगा ने डिप्टी का मुँह देखा। डिप्टी ने इंस्पेक्टर का मुँह देखा। यह कहता क्या है? इंस्पेक्टर विस्मित होकर बोले, क्या बात है? हलफ से कहता हूँ, आप कुछ नाराज़ मालूम होते हैं? रमानाथ, मैंने फैसला किया है कि आज अपना बयान बदल दूँगा, बेगुनाहों का खून नहीं कर सकता। इंस्पेक्टर ने दया भाव से उसकी तरफ़ देखकर कहा, आप बेगुनाहों का खून नहीं कर रहे हैं, अपनी तकदीर की इमारत खड़ी कर रहे हैं। हलफ से कहता हूँ, ऐसे मौके बहुत कम आदमियों को मिलते हैं। आज क्या बात हुई है कि आप इतने खफा हो गए? आपको कुछ मालूम है दरोगा साहब? आदमियों ने तो कोई शोखी नहीं की। अगर किसी ने आपके मिजाज के खिलाफ कोई काम किया हो तो उसे गोली मार दीजिए, हलफ से कहता हूँ। दारोगा, मैं अभी जाकर पता लगाता हूँ। रमानाथ, आप तकलीफ़ न करें, मुझे किसी से शिकायत नहीं है। मैं थोड़े से फ़ायदे के लिए अपने ईमान का खून नहीं कर सकता। एक मिनट सन्नाटा रहा। किसी को कोई बात न सूझी। दारोगा कोई दूसरा चकमा सोच रहे थे, इंस्पेक्टर कोई दूसरा प्रलोभन। डिप्टी एक दूसरी ही फ़िक्र में था। रूखेपन से बोला, रमा बाबू, यह अच्छा बात ना होगा। रमा ने भी गर्म होकर कहा, आपके लिए ना होगी, मेरे लिए तो सबसे अच्छी बात यही है। डिप्टी, नहीं, आपका वास्ता इससे बुरा दूसरा बात नहीं है, हम तुमको छोड़ेगा नहीं। हमारा मुकदमा चाहे बिगड़ जाए, लेकिन हम तुमको ऐसा लेसन देगा कि तुम उम्र भर ना भूलेगा। आपको वही गवाही देना होगा जो आप दिया। अगर तुम कुछ गड़बड़ करेगा, कुछ भी गोलमाल किया, तो हम तुम्हारे साथ दूसरा बर्ताव करेगा। एक रिपोर्ट में तुम यों कलाइयों को ऊपर नीचे रखकर चला जाएगा। यह कहते हुए उसने आँखें निकाल कर रमा को देखा, मानो कच्चा ही खा जाएगा। रमा सहम उठा। इन आतंक से भरे शब्दों ने उसे विचलित कर दिया। यह सब कोई झूठा मुकदमा चलाकर उसे फंसा दें तो उसकी कौन रक्षा करेगा? उसे यह आशा न थी कि डिप्टी साहब जो शील और विनय के पुतले बने हुए एक बारगी यह रुद्र रूप धारण कर लेंगे। मगर वह इतनी आसानी से दबने वाला न था। तेज होकर बोला, आप मुझसे ज़बरदस्ती शहादत दिलवाएँगे?
डिप्टी ने पैर पटकते हुए कहा, हाँ, ज़बरदस्ती दिलाएगा। रमानाथ, यह अच्छी दिल लगी है। डिप्टी, तुम पुलिस को धोखा देना दिल लगी समझता है? अभी दो गवाह देकर साबित कर सकता है कि तुम राजद्रोह की बात कर रहा था। बस चला जाएगा सात साल के लिए। चक्की पीसते पीसते हाथ में घट्टा पड़ जाएगा या चिकना चिकना गाल नहीं रहेगा। रमा जेल से डरता था। जेल जीवन की कल्पना ही से उसके रोए खड़े हो जाते थे। जेल ही के भय से उसने यह गवाही देनी स्वीकार की थी। वही भय इस वक्त भी उसे कातर करने लगा। डिप्टी भाव विज्ञान का ज्ञाता था। आसान का पता पा गया। बोला, वहाँ हलवा पूरी नहीं पाएगा। धूल मिला हुआ आटा का रोटी, गोभी के सरे हुए पत्तों का रस और अरहर के दाल का पानी खाने को पावेगा। काल कोठरी का चार महीना भी हो गया तो तुम बच नहीं सकता, वहीं मर जाएगा। बात बात पर वार्डर गाली देगा, जूतों से पीटेगा, तुम समझता क्या है? रमा का चेहरा फीका पड़ने लगा। मालूम होता था प्रति क्षण उसका खून सूखता चला जाता है। अपनी दुर्बलता पर उसे इतनी गलानी हुई कि वह रो पड़ा। कांपती हुई आवाज़ से बोला, आप लोगों की यह इच्छा है तो यही सही, भेज दीजिए जेल, मर ही जाऊँगा ना, फिर तो आप लोगों से मेरा गला छूट जाएगा। जब आप यहाँ तक मुझे तबाह करने पर आमदा हैं तो मैं भी मरने को तैयार हूँ। जो कुछ होना होगा होगा। उसका मन दुर्बलता की उस दशा को पहुँच गया जब जरा सी सहानुभूति, जरा सी सहृदयता सैकड़ों धमकियों से कहीं कारगर हो जाती है। इंस्पेक्टर साहब ने मौका तार लिया। उसका पक्ष लेकर डिप्टी से बोले, हलफ से कहता हूँ, आप लोग आदमी को पहचानते तो हैं ही नहीं, लगते हैं रोब जमाने। इस तरह गवाही देना हर एक समझदार आदमी को बुरा मालूम होगा, यह कुदरती बात है। जिसे जरा भी इज़्ज़त का ख्याल है वह पुलिस के हाथों की कठपुतली बनना पसंद न करेगा। बाबू साहब की जगह मैं होता तो मैं भी ऐसा ही करता, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यह हमारे खिलाफ शहादत देंगे। आप लोग अपना काम कीजिए, बाबू साहब की तरफ़ से बेफिक्र रहिए, हलफ से कहता हूँ। उसने रमा का हाथ पकड़ लिया और बोला, आप मेरे साथ चलिए बाबूजी, आपको अच्छे अच्छे रिकॉर्ड सुनाऊं। रमा ने रूठे हुए बालक की तरह हाथ छुरा कर कहा, मुझे दिख ना कीजिए इंस्पेक्टर साहब, अब तो मुझे जेल खाने में ही मरना है। इंस्पेक्टर ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, आप क्यों ऐसी बात मुँह से निकालते हैं साहब? जेल खाने में मरे आपके दुश्मन? डिप्टी ने तस्मा भी नहीं बाकी छोड़ना चाहा, बड़े कठोर स्वर में बोला, मानो रमा से कभी परिचय ही नहीं था। साहब, यो हम बाबू साहब के साथ सब तरह का सुलूक करने को तैयार है, लेकिन जब वह हमारा खिलाफ गवाही देगा, हमारा जर खो देगा, तो हम भी कार्रवाई करेगा, ज़रूर से करेगा, कभी छोड़ नहीं सकता।
इसी वक्त सरकारी एडवोकेट और बैरिस्टर मोटर से उतरे।
धन्यवाद।